विजुअल देख रहे थे किसके थे? g20 जो नई दिल्ली के अंदर हुई थी। अब इंडिया की जगह यहाँ पर जो ऑफिशियल वहाँ पर जो नाम इस्तेमाल करा गया वो क्या इस्तेमाल करा गया? भारत इस्तेमाल करा गया। 2023 की जो मीटिंग थी ये नई दिल्ली में हुई। बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है ये वाली, बहुत इंपॉर्टेंट। सबसे पहले बात करते हैं इसकी इंसेप्शन की कि ये कब बना g20, क्या हालात थे g20 के बनने के। सबसे पहले तो ग्रुप 7 बना पड़ा था, फिर बाद में वो ग्रुप 8 हुआ जिसके अंदर रशिया जुड़ा और फिर रशिया बाद में चला गया था। तो जो g20 बनाया गया वो इसलिए बनाया गया है, 97 के अंदर एशिया के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस आए थे। थाईलैंड, सिंगापुर, इंडोनेशिया, मलेशिया, इन सभी देशों के अंदर क्या हुआ था, फाइनेंशियल क्राइसिस आए थे। तो 98 सितंबर में डिसाइड करा गया कि दुनिया की 20 जो बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हैं वो आपस में जुड़ेंगी, लेकिन डिसाइड ये था कि वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर्स और जो उनके सेंट्रल बैंक्स के जो गवर्नर्स हैं वो मिलेंगे, ये डिसाइड किया गया था। ठीक है जी। तो ये आप तस्वीर देख पा रहे हो कि राइट हैंड साइड पे लिखी हुई है I am F, यानी कि I am fired. तो ये चालू हुआ। उस समय जब ये स्टार्ट हुआ था तब सिर्फ कौन मिलते थे, मिनिस्टर्स जो होते थे फाइनेंस के, या जो होते थे हमारे फॉरेन अपना जो सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स होते थे। तो 1999 26 सितंबर को यह संस्था या आप ग्रुप कह सकते हो g20 का बन गया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट चीज देखी गई क्या, एलिवेशन टू लीडर्स लेवल। अब 2008 में दोबारा से बंदी आई दुनिया के अंदर, तब ये डिसाइड करा गया कि अब जो है जो हेड्स ऑफ द स्टेट्स है, चाहे वो राष्ट्रपति है, प्रधानमंत्री है, वो आकर मिलेंगे। आप समझे कि 2008 में और साल 1998 में क्या फर्क है। उस समय मिनिस्टर्स मिलते थे, इस समय हेड्स ऑफ द स्टेट्स मिलते हैं। ठीक है जी। तो जो पहली मीटिंग हुई थी वो कहाँ पर हुई थी, यूएसए में हुई थी, वॉशिंगटन डीसी के अंदर हुई थी फर्स्ट मीटिंग जो हुई थी ये वाली। तो जो फर्स्ट मीटिंग थी वो वॉशिंगटन डीसी में साल 2008 के अंदर हुई थी। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं रही होगी। फिर हम बढ़ते हैं थोड़ी सी और आगे और देखते हैं मेंबर्स इसके कौन-कौन से हैं। तो मेंबर्स के लिए मैंने क्या करा हुआ है, यहाँ पर फ्लैग्स लगाए हुए हैं कंट्रीज के। जैसे जो पहला फ्लैग है वो अर्जेंटीना का है, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, Indonesia, India, Italy, Japan, Mexico, France, Russia, USA, Saudi, Turkey, UK, South Africa, South Korea, ये हैं 19 देश। ये 19 देश हैं। कितने देश हैं? 19 ये देश हैं। और एक यहाँ पर एक संस्था थी जो थी यूरोपियन यूनियन, इसलिए इसका नाम g20 है। तो g20 के अंदर क्या था, 19 तो यहाँ पर क्या थे, देश थे, और एक क्या थी यहाँ पर संस्था थी। लेकिन
सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रीकन यूनियन को g20 की स्थायी सदस्यता दी जाए।
अब ये वीडियो आपने देख ली। अब इसमें क्या हुआ, इस साल जो परमानेंट जो मेंबर बन गया वो कौन बन गया, g20 का अफ्रीकन यूनियन। तो पहले यहाँ पर क्या थे, 19 तो यहाँ पर देश थे, एक यहाँ पर संस्था थी, और अब एक और जुड़ गया कौन सा, अफ्रीकन यूनियन। तो ये जो ग्रुप बन गया वो क्या बन गया, जी ट्वेंटी वन बन गया। अब समझ में आ गया कितना इंपॉर्टेंट है अफ्रीकन यूनियन को हम सेपरेटली पढ़ेंगे। अभी समझ में आ गया, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं रही होगी। अब इनका एजेंडा क्या है, इसे बनाया क्यों गया, तो मैंने आपको बताया बेसिकली जब फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं थी दुनिया के अंदर, चाहे वो 99 का साल हो, 2008 का साल हो, उस समय थी, लेकिन अब ये धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। ठीक है, अब ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, अर्थ को बचाने की बात कर रहे हैं, फाइनेंशियली तो बात कर रहे हैं, तो ये बात कर रहे हैं। तो g20 के अंदर जो मुद्दे इंक्लूड होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, ट्रेड के, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के, health, agriculture, energy, environment, climate change और एंटी करप्शन। तो बेसिकली पूरी दुनिया को बचाना है, इसीलिए इस संस्था को बनाया गया, इस ग्रुप को बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं थोड़ी सी और। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है इतनी ज़्यादा, क्यों इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? सबसे पहले दुनिया का 75% जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है ये g20 करता है, 75% इंटरनेशनल ट्रेड, और अब तो और बढ़ गया क्योंकि अफ्रीकन यूनियन भी बड़े साथ में आ गए इसके। उसके बाद 2/3 ग्लोबल पॉपुलेशन जो है इसके साथ जुड़ी हुई है। और उसके बाद आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ 60% जो हमारे वर्ल्ड का जो लैंड एरिया है वो इनके पास है। तो 75% का ट्रेड, 60% का लैंड और 2/3 की पॉपुलेशन वो जी ट्वेंटी वन के पास है, फॉर्मली g20। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं जो g20 की जो है समिट्स वो कैसी होती हैं। जैसे मैंने आपको पहले बताया, ये कहाँ पर हुई थी, वॉशिंगटन में हुई थी, अमेरिका में 2008 के अंदर। फिर हम पंद्रहवीं से पढ़ेंगे 2020 से, यहाँ से इंपॉर्टेंट है। पंद्रहवीं हुई थी सऊदी के अंदर, सोलहवीं हुई थी इक्कीस के अंदर इटली के अंदर, सत्रहवीं इंडोनेशिया के अंदर हुई थी 2022 के अंदर, अठारहवीं कहाँ पर होगी 2023 के अंदर जो हो चुकी है, अब कंक्लूड हो चुकी है। और जो अगली होगी वो कहाँ पर होगी अब ब्राजील के अंदर होगी। तो ब्राजील के अंदर होगी, रियो डी जेनेरिया के अंदर होगी नवंबर 2024 के अंदर, फिर होगी साउथ अफ्रीका के अंदर और फिर दोबारा से यूएस के अंदर होगी। तो अगर ऐसे ही चलता रहा, ये साइकिल चलती रही, तो भारत करेगा 2046 पे अब दोबारा मेजबानी इसकी। तो इतने टाइम बाद ही होगी, अब ये दोबारा होगी अगर ऐसा चलता रहा तो। ठीक है जी, तो ये g20 के समिट्स है, पहली याद कर लेना। हाँ, पूछ सकता है दूसरी कहाँ हुई थी, तो दूसरी यूके में हुई थी, यूनाइटेड किंगडम में हुई थी। अगर दूसरी पूछे तो, वैसे पूछेगा नहीं। अमेरिका ऐसा देश है जहाँ पे दो बार हो चुकी। अब ये है आपके सामने लोगो g20 का, अर्थ है और वहां पर हमारा फिर लोटस बना हुआ है। क्या था इसकी theme? Vasudhaiva Kutumbakam, one earth one family one future. जो पेपर में सवाल आएगा वो ये आएगा, इन्हें कौन से उपनिषद से लिया गया है? तो जो उपनिषद है उसका नाम है महा उपनिषद। तो Vasudhaiva Kutumbakam is a Sanskrit phrase found in Hindi text such as Maha Upanishad, which means the world is one family. ये एक एग्जैक्ट क्वेश्चन जो पेपर में आ सकता है। आई होप समझ में आ गया हो। अब इसकी बात करते हैं परमानेंट गेस्ट, मतलब परमानेंट गेस्ट जो आएंगे ही आएंगे। ये जो नेशन है, मतलब 19 देश एक यूरोपियन यूनियन, उनके अलावा कौन कौन आता है? जैसे आता है ASEAN, association of South East Asian nation, F S F, F S B, financial stability board, international labour organisation, international monetary fund, new partnership for Africa's development, OECD, UN, WHO, WBG यानी कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप और W trade organisation, world trade organisation, ये सारे जो हैं ग्रुप्स यहाँ पर आते ही आते हैं। ये परमानेंट गेस्ट्स हैं। एक कंट्री भी परमानेंट है, वो है स्पेन। स्पेन को भी बुलाया जाता है हर बारी। अब जो होस्ट नेशन होता है ना, वो भी कई देशों को बुलाता है। हमने इस बारी 9 देशों को बुलाया। 9 कंट्रीज थी जिसे इंडिया ने इनवाइट करा है। स्पेन तो आएगा ही आएगा। सबसे पहले बांग्लादेश से कौन आया? उनकी प्रधानमंत्री शेख हसीना। इजिप्ट से कौन आया? अब्दुल फतेह अल सीसी। मॉरिशस से कौन आया? प्रवीण जगन्नाथ। नीदरलैंड से कौन आया? मार्क रूटे। नाइजीरिया से कौन आया? बोला टिनुबू। और डिप्टी जो प्रधानमंत्री है ओमान के, असद अल बिन तारिक, ये आए ओमान से। सिंगापुर से कौन आया? ली हेसान लूंग आया। और यूएई से कौन आया? मोहम्मद बिन जैद अल नहयान। और स्पेन से आए उनके डिप्टी प्रधानमंत्री जिनका नाम है नादिया कैल्प। ठीक है जी, तो ये 9 कंट्रीज थी जिन्हें इंडिया ने इनवाइट करा था। एज ए होस्ट नेशन है इंडिया, इसलिए इन्होंने इनवाइट करा है। अब ये दो व्यक्ति नहीं आए इस बारी, एक हैं पुतिन और एक हैं शी जिनपिंग। पुतिन ने भेजा था सर्गेई लावरोव को और चाइना ने भेजा था ली क्वांग को, जो प्रधानमंत्री हैं उनके। ठीक है, फिर बढ़ते हैं आगे। अब ये मीटिंग हो कहाँ पे रही थी? जो आप पीछे इमेज देख रहे हो, ये है Bharat Mandapam international exhibition convention centre, जो प्रगति मैदान में है। 9 से 10 सितंबर ये मीटिंग चली थी। फिर वहाँ पर एक, अ, स्टैचू है नटराजा का, जो दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू है और ये 27 फुट लंबा स्टैचू है जो वेलकम गेट के ऊपर लगाया गया था। ठीक है जी, कहाँ से इसकी इंस्पिरेशन ली गई है? चोला किंगडम से ली गई है। ठीक है जी, कोई समस्या यहाँ तक नहीं रहेगी। फिर बढ़ते हैं हम आगे। अब ये मोदी जी ने एक बात का जिक्र करा था, शारपास। जब मैं आपको माउंट एवरेस्ट पढ़ा रहा था तो मैंने बताया ना शारपा कौन होते हैं, जो आपके साथ चलते हैं। तो हाँ, अब मोदी जी ने भी ना इनकी तारीफ करी कि शारपाओं ने बहुत अच्छा काम करा है। अब ये बेसिकली शारपा होते क्या, आपने देखा होगा पूरे एक साल से मीटिंग चल रही है, कभी कहाँ चल रही है, कभी कहाँ चल रही है, कभी कहाँ चल रही है। तो बार बार तो जो बाइडन आगे मिलेगा नहीं, उनकी कंट्री का एक बंदा होता है जो रिप्रेजेंटेटिव होता है पूरी g20 के लिए। अब जो बाइडन जो बाकी जो बाकी जो प्रधानमंत्री हैं, ऋषि सुनाक हैं, वो तो एक बार ही आएंगे, दो दिन के लिए आएंगे, लेकिन बाकी जो डिसाइड करने हैं कि एजेंडे क्या होंगे बात करने के, उनके लिए शारपा वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है जी, तो ये है Sherpa, the G20 Sherpa for 2023 high ranking official designated by the G20 member country to represent their leader. ठीक है जी, मतलब पूरे देश को एक लौता बंदा रिप्रेजेंट करेगा। तो भारत को किसने रिप्रेजेंट करा? भारत को रिप्रेजेंट करा अमिताभ कांत ने। ये है अमिताभ कांत, और ये अब तक के मोस्ट सक्सेसफुल शार्पा हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा कभी भी डिक्लेरेशन पे साइन नहीं हुआ। ठीक है जी, तो ये हैं Amitabh Kant. The most complex part of the entire G20 is to bring the consensus of the geopolitical Paris, Russia, Ukraine. मैं आपको आगे समझाऊंगा ये क्या चीज़ थी। तो ये जो है शार्पा होते हैं। अब समझ में आएगा शार्पा क्या होते हैं, जो कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं। फिर हम बढ़ते हैं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम वाली बात क्या थी? प्रॉब्लम वाली बात थी रशिया और यूक्रेन की वॉर। अब जब इंडोनेशिया के अंदर जब मीटिंग हुई थी ना, तो उस समय तो सबने इसको बहुत ज़्यादा कंडेम करा कि रशिया ने वो कर दिया है भैया, लेकिन इस बार बहुत लाइटली नोट के ऊपर इसको कंक्लूड कर दिया। सब देशों ने कहा कि यूक्रेन के जो लोग, जो लोग हैं उनके साथ कुछ गलत हुआ है, ये नहीं कहा कि वॉर हो रही है एक्सपीरियंस में। तो इसमें इंडिया को बहुत एक सही मिल गया, बना वो तो लोग फिर लड़ते ही रहते हैं आपस में, लेकिन हमारा ध्यान सारा कहाँ चला गया, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी दुनिया के ऊपर या एस डी जी गोल्स के ऊपर चला गया। तो ये भी एक बहुत अच्छी अचीवमेंट थी इंडिया के लिए। फिर बढ़ते आगे, वीडियो देखिए।
समझिए वीडियो क्या है ये। अब ये होता क्या है आपको ये समझना पड़ेगा। ट्रायोका क्या होता है? ट्रायोका एक शब्द है जिसका मतलब होता है काम करने वाले तीन लोग। अब ट्रायोका के अंदर क्या होता है, जो बंदा अध्यक्षता कर रहा है, जैसे इंडिया, इससे पिछली वाली कौन कर रहा था? इंडोनेशिया, और अगली किसकी होगी? ब्राजील को। तो जो लास्ट वाला होता है वो प्रेजेंट वाले को कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए सैपलिंग देता है, और जो प्रेजेंट वाला होता है वो नेक्स्ट वाले को सैपलिंग देता है कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए, तो उसको ट्रायोका कहा जाता है। तो इस पर पूछ सकते हैं ट्रायोका सेरेमनी में वो कौन से तीन देश थे? That is India, Indonesia and Brazil. याद रहेगा। अगर इससे पहले वाला पूछता तो इंडिया, इंडोनेशिया और इटली, क्योंकि इटली में हुई थी, फिर इंडोनेशिया में हुई, और अगली कहाँ पे होनी थी? इंडिया कहते हैं। आई होप समझ में आ गया होगा अच्छे से। ठीक है जी। आप पूछते हैं कि इंडिया को इसकी कब मिली कि वो ऑफिशियली, तो वो दिन था 1 दिसंबर 2022 का। ठीक है जी, जब प्रेसिडेंट।